बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स स्टार्ट देखे तो आप लोग समझ गए होंगे आज की वीडियो में क्या है। तो फ्रेंड्स आज फिर से मैं आपसे हमारा आज का एक व्लॉग शेयर करने वाली हूँ और ये भी बहुत अच्छा होने वाला है। तो फ्रेंड्स ये व्लॉग स्टार्ट होता है ठंडे ठंडे मौसम से। आज बहुत ठंडा ठंडा सा मौसम है क्योंकि रात को बारिश हुई थी और सुबह सुबह भी हो रही थी थोड़ी थोड़ी सी, तो इसलिए बहुत अच्छा सा मौसम है, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। और इस ठंडे ठंडे मौसम में बहुत यमी यमी सा ब्रेकफास्ट है। मैं आपको दिखाती हूँ। फ्राइटर्स, तो मम्मा ने फ्राइटर्स बनाए हैं, साथ में ये चटनी है कोरिएंडर की और साथ में टी। आपको पता है कुछ दिन से मामा मुझे टी नहीं थी पीने दे रही, हालांकि मुझे इतनी इतनी ज़्यादा पसंद है ना, बट क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा थी ना तो इस वजह से आज तो जैसी बारिश हुई ना मैंने कहा नहीं अब तो टी ही पीऊँगी, बहुत दिन हो गए। तो अब मैं टेस्ट करती हूँ मामा ने कैसे बनाए हैं। हम्म, बहुत ज़्यादा यमी है। किस किस का दिल करता है इतने ठंडे ठंडे मौसम में बारिश हो रही हो और फ्राइटर्स और टी हो। टी भी बहुत मज़े की है।
तो चलो फ्रेंड्स, अब मैं कुछ देर बाद आपको दिखाती हूँ कि आगे क्या क्या होता है, आगे के vlog में क्या क्या चलता है। तो फ्रेंड्स, मामा ना कल बाज़ार गई थी और बाज़ार से कुछ ना ज़रूरी चीज़ें लाई थी, मतलब घर का ही सामान लाई थी। कुछ ज़रूरी चीज़ें थी जो लाने वाली थी, तो ये देखें। और ये है एक स्टील का कप, ये फ्राई पैन। मैंने मामा से कहा मम्मा आप वो नॉन स्टिक वाला ले आती, फिर मामा कहती नहीं इस दफ़ा मैं स्टील वाला ले आई। तो नॉन स्टिक वाला वैसे भी थोड़ा महंगा था ज़्यादा ही, तो मामा को ये ज़्यादा अच्छा लगा था तो मामा ये ले आई। तो साथ में ये बॉक्सेस लाई हैं, ये देखें ये थ्री हैं, सबसे बड़ा फिर उससे छोटा और फिर उससे छोटा। तो ये देखिए ये कितने प्यारे, मुझे ना ये सबसे ज़्यादा अच्छे लगे। एक वो स्टील का छोटा कप भी मुझे प्यारा लगा, अच्छा लगा। और एक ये वाले बॉक्सेस भी बहुत ज़्यादा प्यारे हैं। तो क्योंकि आज मौसम भी बहुत अच्छा सा है, ठंडा ठंडा सा, तो ये देखिए लंच में क्या है, पाए। तो आज हमने बनाए हैं पाए और इसके साथ हमें बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं नान। नान और पाए बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। और मामा ने मसाले वाले बनाए हैं और बहुत यमी लग रहे हैं, गर्मा गर्म है, अभी अभी बने हैं। और अभी हम सब लंच करने लगे हैं। और लंच के बाद एक और डिश है जो मामा ने बनाई है, तो उसके बाद मैं आपको वो भी दिखाती हूँ। तो मामा ने साथ में बनाए हैं ये दही भल्ले और ये बहुत ही ज़्यादा यमी है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए है तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं, मैंने इसकी रेसिपी पहले से ही अपलोड की हुई है और मैंने ये खुद बनाए हैं। तो अभी ये मामा ने बनाए हैं, बट वो जो रेसिपी है मैंने शेयर की है उसमें मैंने बनाए हैं, तो आप इसकी फुल रेसिपी वॉच कर सकते हैं अभी मेरे चैनल पे। लेकिन इस vlog को वॉच करने के बाद, तो इस vlog को वॉच करने के बाद आप मेरी वो रेसिपी ज़रूर वॉच करें अगर आपने अभी तक नहीं वॉच की तो। और अगर आप वॉच कर चुके हैं तो आप ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ये वाकई में बहुत यमी है और हमें भी ये बहुत मज़े के लगते हैं। हम्म, यमी। और फ्रेंड्स एक और चीज़ जो कि मैं आपको बताना और दिखाना चाहती हूँ, कुछ दिनों पहले मैंने ना ड्रेस ऑर्डर किया था daraz से। तो जिस तरह के मैंने एक दफ़ा पहले भी चीज़ें ऑर्डर की थी daraz से, जो मैंने फ़र्स्ट टाइम shopping की थी, तो अब मैंने कुछ दिनों पहले ना ये ड्रेस ऑर्डर किया। मैंने कहा अच्छा है और इसकी प्राइस भी मतलब काफ़ी कम थी। मैंने कहा इतनी कम प्राइस में ये ड्रेस है, मतलब घर में पहनने के लिए मैंने मंगवाई ये फ़्रॉक। तो ये मुझे ना कल ये parcel मुझे मिला था, तो मैंने ओपन कर लिया था। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है वो फ़्रॉक और इसकी पिक्चर और इसकी प्राइस भी आपको शो हो रही होगी, इसकी प्राइस क्या है, पिक्चर वगैरह सब कुछ।
और आप इसमें थोड़ा फ़र्क देख ही सकते हैं क्या फ़र्क है इसमें। और अभी जो मुझे बहुत बुरी इसकी चीज़ लगी ना, वो मैं आपको बताती हूँ इसमें बुरा क्या है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से फटा हुआ है, ये देखें कच्ची सिलाइयाँ लगाई हैं, फटा हुआ है। और मुझे तो अब ऐसा लग रहा है कि जब इसको एक दफ़ा पहन के धोएंगे ना तो इसका कलर भी निकलने लग पड़ेगा, कलर में भी फ़र्क है। और ये देखें कच्ची सिलाई हैं, ये देखें, ये वाकई मुझे लग रहा है कि जब इसको धोएंगे ना इसका कलर भी उतर जाएगा। और कपड़ा भी इतना अच्छा नहीं है मतलब। और एक और जगह से ना फटा हुआ था, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ से, हाँ ये देखें, ये देखें फ्रेंड्स, यहाँ से भी फटा हुआ है। तो यहाँ से अभी हम सिलाई लगाएंगे और इसकी थोड़ी फिटिंग करूँगी। तो इसको करने के बाद जब इसको पहनूंगी और उसके बाद जब मम्मा इसको धोएंगी तो फिर तब पता चलेगा इसका कलर निकलता है कि नहीं। बट ये ड्रेस मेरा अच्छा नहीं आया दराज से। नहीं, अब कोई बात नहीं, क्या कर सकते हैं। अब यही है, घर में फिटिंग वगैरह करेंगे, सिलाई लगाएंगे, उसके बाद देखते हैं क्या होता है।
तो फ्रेंड्स यही थी मेरी आज की वीडियो। कैसी लगी आपको आज की वीडियो? अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो फ्रेंड्स अब मैं मिलती हूँ इंशाअल्लाह ताला आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.